कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए DR Education Official. Download the app now.
देखिए दोस्तों, ये वीडियो उन कैंडिडेट्स के लिए है जिनका एग्ज़ाम अभी 21 दिसंबर 2022 को होने वाला है। किसका? High court of Punjab and Haryana में और ड्राइवर की पोस्ट के लिए आपका एग्ज़ाम होने वाला है। तो यहाँ पे जो भी रोल नंबर थे, किसी कैंडिडेट की फ़ोटो थी, जो भी उससे रिलेवेंट जो डिटेल थी वो मैंने यहाँ से रिमूव कर दी है। एक तरीके से एडमिट कार्ड का ये सैंपल है जो मैंने आपको समझाने के लिए, बताने के लिए, और जितने भी इंस्ट्रक्शंस हैं और क्या-क्या आपको लेकर के जाना है। ये जो एडमिट कार्ड है ये ब्लैक एंड वाइट लेके जाना है निकलवा करके, या फिर कलर्ड फॉर्म में आपको प्रिंट आउट लेकर के जाना है। इसके अलावा अपने एग्ज़ाम के टाइम पे आपको साथ-साथ में क्या-क्या चीज़ें लेकर के जानी है जो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक देखना, और अगर इस वीडियो से थोड़ी बहुत भी अगर आपको हेल्प होती है तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर लाइक करना। चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को भी ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आगे भी ऐसी ही लेटेस्ट अपडेशन और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले जब भी आप अपना एडमिट कार्ड देखेंगे तो ये चेक कर लें कि आपका जो नाम है वो सही से दिया हुआ है या नहीं दिया हुआ। जैसे यहाँ पे तो मैंने ए बी सी डी लिखा हुआ है, जो आपका प्रॉपर नाम है उसमें स्पेलिंग में कोई करेक्शन मिस्टेक नहीं है या होनी भी नहीं चाहिए, ठीक है, क्योंकि एग्ज़ाम देने जाओगे तब आपको दिक्कत आएगी। अगर मिस्टेक है तो आप अपनी आईडी पे लॉगिन करो, वहाँ पे हेल्प डेस्क है, वहाँ पे अपनी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट करवाओ, ठीक है। उसके बाद अपना एप्लीकेशन नंबर चेक करना है, रोल नंबर अपना चेक करना है सही है नहीं है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, हालांकि रोल नंबर तो आगे से ही जारी होता है, तो आप अपनी डेट ऑफ बर्थ चेक करें, क्योंकि नाम और डेट ऑफ बर्थ जब एग्जामिनेशन सेंटर में एंट्री लोगे तो उस टाइम पे आपकी चेकिंग जब होगी तो उस टाइम पे आईडी में, यानी आपका जो आधार कार्ड, वोटर आईडी या पासपोर्ट, जिसमें भी आपका नाम और डेट ऑफ बर्थ चेक किया जाएगा, तो उसमें सबसे पहले आपका नाम ठीक होना चाहिए और उसके बाद आपकी डेट ऑफ बर्थ जो है वो बिल्कुल सही होनी चाहिए। अगर उनमें कोई गड़बड़ है तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी, ठीक। तो इसलिए अपना एडमिट कार्ड अच्छे से चेक कर ले। उसके बाद डेट ऑफ एग्जाम कब का है आपका, 21 दिसंबर 2022 का। ये रिपोर्टिंग टाइम भी आपका सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से देख लो कि मेरा कितने बजे एग्ज़ाम है। यानी अगर रिपोर्टिंग टाइम 10 बजे है तो ये समझो मुझे 9 बजे वहाँ पे प्रेजेंट हो जाना है, क्योंकि इस एडमिट कार्ड के इंस्ट्रक्शन में लिखा हुआ है कि रिपोर्टिंग टाइम के बाद जो भी कैंडिडेट वहाँ पे पहुँचते हैं तो उसको एंट्री नहीं मिलेगी। तो रिपोर्टिंग टाइम से पहले आपको वहाँ पे पहुँच जाना है। अच्छे से अपना जो सेंटर का नाम है वो भी चेक कर ले कहाँ पे है, क्योंकि मोस्ट ऑफ हरियाणा के हैं उनका पंजाब में आ रहा है, और पंजाब में जिनका मतलब जो पंजाब से बिलोंग करते हैं उनका जनरली हरियाणा में आ रहा है। ऐसा देखने को मिल रहा है, ये सभी के लिए वैलिडेट नहीं है।
ठीक है ना। हो सकता है जो हरियाणा का हो तो उसका हरियाणा में आ रहा हो, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी हरियाणा वासियों का ही पंजाब में आ रहा हो, ठीक है। तो जनरली दूर दूर सेंटर हैं, लगभग 200 से 250 किलोमीटर के डिस्टेंस पे एग्जामिनेशन सेंटर आ रहे हैं, तो वो अपना चेक कर लेना प्रॉपर, ठीक है, कहाँ पे मेरा एग्ज़ाम आया है। यहाँ पे अपनी फ़ोटो चेक कर लेना कि आपकी ही फ़ोटो किसी दूसरे कैंडिडेट की तो फ़ोटो नहीं लगी हुई है, और अपने सिग्नेचर भी अच्छे से चेक कर लेना। उसके बाद देखो यहाँ पे लिखा हुआ है please affix here your photograph which you have uploaded while filling the form and get it attested from a gazetted officer या फिर सेल्फ अटेस्टेड। यहाँ पे लिखा हुआ है जो आपने फ़ोटो अपलोड करी थी फॉर्म भरने के टाइम पे, वो फ़ोटो यहाँ पे अपलोड होनी चाहिए, ठीक है, इस खाने में जो यहाँ पे स्पेस दिया हुआ है, या तो गैजेटेड ऑफिसर से या फिर खुद अपनी फ़ोटो को अटेस्ट कर ले, सेल्फ अटेस्ट लिख करके और अपना साइन है वो यहाँ पे कर ले, ठीक है। तो आप अपना साइन यहाँ पे कर लें, आधा फ़ोटो पे और आधा पेज पे, ठीक है। उसके बाद ये जो सिग्नेचर यहाँ पे दिया गया है कैंडिडेट सिग्नेचर, यहाँ पे अभी नहीं करना है क्योंकि लिखा हुआ है to be sign in the presence of invigilator, ठीक है। जब आप एग्जामिनेशन सेंटर में एंट्री ले लें, जब एग्जाम देने की पोजीशन पे आप हों, उस टाइम पे इन्विजिलेटर यहाँ पे आपका साइन करवाएगा अपने आप, आपको नहीं करना है यहाँ पे सिग्नेचर, सिर्फ अपनी फ़ोटो चिपका के और उस पर सेल्फ अटेस्ट कर ले। यहाँ पे लिखा हुआ है name and signature of invigilator, यहाँ पे कुछ नहीं लिखना आपको, खाली छोड़ देना है। उसके बाद चलिए चलते हैं जर्नल इंस्ट्रक्शंस पे, जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, ठीक है। इंपॉर्टेंट चीज़ें क्या है, देखिए यहाँ पे अभी भी सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करने के बारे में बताया गया है, तो एक मास्क आप लेके जाएं, ठीक है, कोई भी एक नॉर्मल सा मास्क अपने पास रखें, ठीक है, क्योंकि क्या पता पिछली बार की तरह लफड़ा क्रिएट कर दें तो आप इधर उधर भागते घूमोगे। अपना मास्क एक ज़रूर लेके जाएं, साथ में अगर सैनिटाइज़र लेके जाना चाहें तो ले जा सकते हैं, कोई मैंडेटरी नहीं है। यहाँ पे लिखा हुआ तो है फिफ्टी मिलीलीटर की जो हैंड सैनिटाइज़र की बोतल है वो साथ में लेके जाएं, लेकिन कोई ज़रूरी नहीं है, आप सिर्फ और सिर्फ मास्क लेके जाएं, वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद देखो लिखा हुआ है candidate to produce, candidate has to produce duly filled self declaration form along with the admit card at examination centre. देखिए बताया क्या गया है वो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए जो आपका ये एडमिट कार्ड है इसके नीचे नीचे आपको एक सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है वो फिल करना है, ठीक है। ये सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म दिख रहा है ना, इसको फाड़ के नहीं फेंकना है। कभी ये सोचो कि मुझे तो निकलवाना ही नहीं है, ये फालतू का फॉर्म है, नहीं, इसमें इस फॉर्म को भर देना है। जैसे मान लो किसी को फीवर है तो यहाँ पे टिक कर देना है, नहीं है तो कैंसिल कर देना है, ठीक है। शोर थ्रोट है, मान लो गले में कोई प्रॉब्लम है या फिर नाक में कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पे टिक कर देना है, नहीं तो क्रॉस कर देना है, सबको क्रॉस कर देना है हालांकि, ठीक है। उसमें अपना नाम फिल करना है, यहाँ पे अपना रोल नंबर फिल करना है देख करके एडमिट कार्ड पे, डेट ऑफ एग्ज़ाम यानी जिस दिन आपका एग्ज़ाम है 21 दिसंबर 2022, उसके बाद टेस्ट सेंटर नेम, जो आपका सेंटर का नाम है वो यहाँ पे फिल कर देना है और यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर देना है, ठीक है। ये सिग्नेचर की जगह है। तो ये फॉर्म आपको फिल करना ज़रूरी है। जर्नल इंस्ट्रक्शंस में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो मैं आपका यहाँ पे क्लियर आउट कर दूंगा, क्योंकि देखिए आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कौन-कौन सी हैं जो आप एग्जामिनेशन सेंटर में लेकर के जा सकते हो या फिर एग्जामिनेशन सेंटर में प्रोहिबिटेड है, आप एग्जामिनेशन सेंटर्स पे वो चीज़ें या वो आइटम्स लेकर के एंट्री नहीं कर सकते। वो सारी चीज़ें मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। देखिए सबसे पहला पॉइंट जो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लिखा हुआ है कि आप अपने रिपोर्टिंग टाइम पे पहुँच जाएं, अदरवाइज़ आपको स्ट्रिक्टली बताया जा रहा है कि after the reporting time will not be allowed to enter the examination centre. कि बताया गया है रिपोर्टिंग टाइम के बाद में अगर पहुंचते हैं तो आपको एंट्री नहीं दी जाएगी, जो एग्जामिनेशन सेंटर का गेट है वो क्लोज कर दिया जाएगा, ये इस पॉइंट में बताया गया है। उसके बाद सेकंड नंबर पॉइंट पे बताया गया है कि आप अगर कलर्ड प्रिंट आउट लेकर के जाएं अपने एडमिट कार्ड का तो सबसे बढ़िया है। देखो लिखा हुआ है candidates must bring the admit card preferably coloured in original with a recent passport size coloured photograph, ठीक है, firmly pasted on the space provided. जो आपके एडमिट कार्ड पे मैंने आपको बताया था ना, एक स्पेस दिया हुआ है फ़ोटो चिपकाने का, तो एक फ़ोटो वहाँ पे चिपका लेना जो रिसेंट फोटोग्राफ हो, और इसके अलावा अपना जो एडमिट कार्ड है वो कलर्ड फॉर्म में निकलवाएं तो आपके लिए बेहतरीन रहेगा, ये इसमें बता रखा है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे बता रखा है कि एडमिट कार्ड और फोटोग्राफ आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो आपको किसी भी हालत में नहीं भूलना है, ठीक। थर्ड नंबर पॉइंट पे बताया गया है ओनली एडमिट कार्ड। देखो लेकर के क्या जाना है एग्जामिनेशन सेंटर में, ओनली एडमिट कार्ड, उसके अलावा ओरिजिनल फोटो आइडेंटिटी कार्ड, यानी जैसे आपका आधार कार्ड है। यहाँ पे एक पॉइंट लिखा हुआ है जो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे देखो लिखा हुआ है, आप देख सकते हैं, फोर्थ जो नंबर का पॉइंट है उसमें सब पार्ट में लिखा हुआ है, पार्ट नंबर ए में e Aadhaar card will not be accepted as a valid ID proof. E Aadhaar card और आधार कार्ड में फ़र्क होता है। ई आधार कार्ड का मतलब ये है, जैसे मान लो आपके फ़ोन में आधार कार्ड पड़ा हुआ है, हार्ड कॉपी नहीं है, तो वो एक तरीके से ई आधार हो गया, तो वो वैलिड नहीं होगा। आपका ओरिजिनल आधार कार्ड आपके साथ में होना चाहिए एज ए हार्ड कॉपी, ठीक है। तो ओरिजिनल फोटो आईडी कार्ड होना चाहिए आपके पास। इसके अलावा एक ट्रांसपेरेंट पेन होना चाहिए, ठीक है। ट्रांसपेरेंट पेन का मतलब ये है कि अब कई बार क्या होता है ना, बच्चे ट्रांसपेरेंट पेन नहीं समझेंगे, यानी जिस पेन के अंदर उसका रिफिल दिख रहा हो, हमें रिफिल दिखना चाहिए, कलर्ड फॉर्म में पेन नहीं होना चाहिए। एक सैंपल दिखा देता हूँ यहाँ पे आपको।
देखो ये सैंपल देखो आप, इस तरीके का जो पेन है वो वैलिड है, यानी इसमें आपको जो अंदर का रिफिल है पेन का सिक्का जिसे बोलते हैं वो आपको दिख रहा है। हालांकि जो इस प्रकार के पेन होते हैं ये अलाउड नहीं करवाए जाएंगे एग्जामिनेशन सेंटर में, ठीक है। ये, ये ट्रांसपेरेंट नहीं है ना, इसमें आपको अंदर का रिफिल नहीं दिख रहा है। इस प्रकार के पेन भी एग्जामिनेशन सेंटर में अलाउड नहीं कराए जाएंगे। तो यहाँ पे साफ साफ बताया है कि जो ट्रांसपेरेंट पेन है वही वैलिड होंगे, वही एक्सेप्टेबल होंगे। चलिए अब आगे देख लेते हैं पॉइंट। यहाँ पे मैंने आपको बताया था ना कि लिखा हुआ है फोर्थ नंबर पॉइंट में क्या लिखा हुआ है, candidates must bring at least one original photo identity proof. यानी जैसे पैन कार्ड हुआ आपका, पासपोर्ट हुआ, ड्राइविंग लाइसेंस हुआ, वोटर, वोटर कार्ड हुआ या फिर आधार कार्ड हुआ, in original with the admit card. ठीक है, आपके एडमिट कार्ड के साथ में ओरिजिनल आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए जिस पे आपकी फ़ोटो हो। जिस आइडेंटिटी प्रूफ पे आपकी फ़ोटो हो वो आइडेंटिटी प्रूफ यानी आईडी प्रूफ आपको साथ में लेकर के जाना है। ओरिजिनल फॉर्म में बता रहा है। यहाँ पे देखो पॉइंट क्या लिखा हुआ है, नीचे जब पॉइंट आप चेक करेंगे तो सबसे पहले मैंने आपको बताया था ना A number point, e Aadhaar card will not be accepted as a valid ID proof. जो ई आधार कार्ड होता है, यानी कभी आप फ़ोन में दिखा दो कि सर ये देख लो मेरा आधार कार्ड है, फ़ोन वाला नहीं चलेगा, ठीक है ना। कहीं देख लो सर मेरा तो डिजी लॉकर पे चेक कर लो, वो भी एक तरीके से ई आधार कार्ड होता है डिजी लॉकर वाला। कभी आप जा कर के अपनी मेल चेक करवा दो, सर ये देखो मेरी मेल पे पड़ा हुआ है। कभी आप ड्राइव में दिखा दो, गूगल ड्राइव पे रखा हुआ है सर मेरा आधार कार्ड, वो नहीं चलेगा। हार्ड कॉपी होनी चाहिए, यानी प्रिंट आउट निकलवा करके आप लेके जाएं साथ में, वो आधार कार्ड चलेगा। नहीं तो आप पैन कार्ड ले जाओ, पासपोर्ट ले जाओ, ड्राइविंग लाइसेंस साथ में ले जाओ, जिसमें आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ वही हो जो आपके एडमिट कार्ड पे है। सिंपल। यहाँ पे बताया गया है सेकंड पॉइंट, राशन कार्ड और marksheet of tenth class will not be accepted as a valid ID proof. कभी राशन कार्ड साथ में लेकर के चले जाओ या फिर टेंथ की मार्कशीट लेके चले जाओ, वो वैलिड नहीं रहेंगी, ठीक है ना। वैलिड आईडी प्रूफ के नाम पर वो वैलिड नहीं रहेंगी, ये बताया गया है। और बताया गया है in case of candidates who have change their name will be allowed entry only if they produce original gazetted notification, their original marriage certificate या फिर एफिडेविट इन ओरिजिनल। अगर मान लो किसी का नाम चेंज करवा लिया है उसने, तो वो तभी एंट्री ले पाएगा जब अगर या तो उसके पास कोई गजेटेड नोटिफिकेशन हो, या फिर उसके अलावा ओरिजिनल मैरिज सर्टिफिकेट हो, या फिर एफिडेविट हो कोई ओरिजिनल कि भाई मैंने नाम चेंज है वो करवा लिया, तो तो फिर आपको एंट्री दी जाएगी, अदरवाइज नहीं दी जाएगी, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे पाँच नंबर पॉइंट पे वहीं बताया गया है कि जो आप अफिक्स कर रहे हो अपनी फोटोग्राफ को, तो उसको अटेस्ट कर ले, या तो गजेटेड ऑफिसर से अटेस्ट करवा ले या फिर खुद सेल्फ अटेस्ट कर लें, ठीक है, ऑन ई एडमिट कार्ड, जो आपका ई एडमिट कार्ड है उसके ऊपर, ठीक है। ये चीज़ें आपको बताई गई हैं यहाँ पे।
उसके अलावा यहाँ पे टेन नंबर का जो दस नंबर का पॉइंट है वो आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बताया गया है the candidates need to bring their own transparent ball pen containing blue या ब्लैक इंक। देखो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ट्रांसपेरेंट बॉल पेन होना चाहिए, जेल का मत लेके जाना, बॉल पॉइंट पेन जिसमें सिक्का हो ना, जिसमें जेल पेन का सिक्का ना हो, ठीक है। तो बॉल पॉइंट पेन होना चाहिए और इसके अलावा ब्लू और ब्लैक ही कलर का पेन होना चाहिए। कभी रेड पेन लेकर के चले जाओ या फिर ग्रीन पेन लेके चले जाओ, ऐसा नहीं चलेगा, ब्लू या ब्लैक ही होना चाहिए, ठीक है। और इसके अलावा जो अंदर नहीं लेके जाना है तो वो तो सबको पता है, कोई भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम है वो आपको अंदर लेके नहीं जाना है। इसके अलावा कोई हाइड करके कोई कैमरा वैमरा या फिर कुछ भी ब्लूटूथ आइटम है या कोई भी इलेक्ट्रॉनिक वायरलेस या कोई भी अदर कम्युनिकेशन डिवाइस है वो आपको लेकर के नहीं जानी है साथ में। इसके अलावा जो एफ पॉइंट है वो भी इंपॉर्टेंट है, लार्ज बटन ऑन क्लोथ्स या garment worn by the candidates. अगर मोटे मोटे बटन लगा रखे हैं अपनी जैकेट पे या फिर अपने गारमेंट पे तो बड़े बड़े बटन है वो नहीं चलेंगे, वहाँ पे आपको फिर निकाल के जैकेट फिर ही अंदर एंट्री है वो दी जाएगी, ये भी आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। आपका जो एडमिट कार्ड का जो भी सेंटर है, नाम है वो चेंज नहीं होना चाहिए, ये सब कुछ बताया गया है यहाँ पे। बाकी इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, जो इंपॉर्टेंट था वो मैंने आपको बता दिया। एक साथ में सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म है वो साथ में आपको फिल करके लेके जाना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखेंगे। और इसके अलावा कोई भी आपका डाउट है जो आपके दिमाग में उपज रहा है तो आप तुरंत कमेंट सेक्शन में जाओ और वहीं पे छाप दो, आपको नेक्स्ट वीडियो में उन क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करूंगा। और इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you so much.